कि आप चाहें तो चंम्मत से घीड करा सकते हैं इस तरीका से झाल से ले लेगा इसां भी ने कि इस तरीका से फीडिंग ले लेकर इसमें कि थोड़ा तापको टाइम जाधा देना पढ़े बहुत से लोग सोचते हों गति सिर्ण नहीं है तो बहुत ही मस्कील वालीको अराम से लेकिन यहीं से इजी पड़ता है और बच्चा जो है गीला भी नहीं होता है यह देखिए अब देखिए इसका भी फीडिंग जो है कंप्लीट हो चुका कर आप देख पारे होंगे तो निक्षे यह पूरा पॉर्संट जो है भर चुका है और यह देखिए साउंड भी करना स्टार्ट कर दिया फीडिंग को ही हम भी खतम करेंगे और फीड नहीं करेंगे एक्स्ट्रा कि दोस्तों यह प्लम हेयल का बेबी पैरोट यह देखिए काफी चोटा है और बहुत ही प्यार सा बढ़ा है और थोड़ा से यह डरता है इसलिए तो यह बढ़ता जाएगा तो इसलिए फोड़ा से डर जो research बढ़ता जा कि यह स्टूटा बढ़ है और इंसान को देख और कि यह देखिए हमने स्रीन में ले लिया है हैंडशीट को और यहां से हम इसको दे देंगे और यह अराम से ले लेगा कि आप सुन सकते हैं बेवी बेरोट को साउंड इस तरह से होता है अभी जैसा यह साउंड निकाल रहा है मस्त खा रहा है बिल्कुल आप इस तरह से अराम से दे सकते हैं कोई भी हड़वड़ी नहीं करना आपको और थोड़ा थोड़ा पूस करेंगे तो देखिए यह खाता जाएगा यह आप देख सकते हैं और दोस्तों टॉकिंग में बहुत अच्छा बढ़ होता है बहुत अच् अब देखेंगे इसका पेट तो भर चुका है थोड़ा सो और वह फीड कराएंगे अब मैं जो है दो टाइमी फीड कराता हूं सुबह और साम बस उससे ज्यादा मैं फीड नहीं कराता हूं कम फीड होगा कोई दिक्कत नहीं होगा लेकिन ओवर फीडिंग होगा तो सेकेंड बर्ड आपको दिफा रहा हूं यह सेकेंड बर्ड है छोटा है थोड़ा और इसको फीड कराएंगे सेम तरीका से हमने फीड ले लिया है और यहां हमारा बर्ड है इसको भी फीड कराएंगे दोनों को ही एक को तो हमने करा दिया अब इसको हम फीड कराते हैं यह द नहीं कराना है थोड़ा साब गेब देद एना है उसके बाद आपको फीड कराना यह देखा तो आपका बड जो आठाराम से फीड लेते रहाएब इसका हमने उसको मैं रख देता हूं यह बड़ा बच्चा है सबसे बड़ा कि इस बच्क होगा हो नोगा है थोड़ा से और देखे इसको भी रख दूगा मैं यह देखिए इसको फिल देंगा इन्हें और फिट देना और अराम से देना धीरे धीरे में ही वह पाएगा। अब हडबर करेंगे तो बड को प्रॉल्लम होगा यह देखिए फीड तो यह ले चुका है और यह थोड़ा सा अग बका टाइप से गिया इसको मैंने छोड़ दिया यानि कि जब से फीड लेने चाहते हैं कि नहीं ले और फिर हमों फीड कराते हैं इस तरह से यह करते हैं तो यह देखिए अब चलिए इसको भी रख देंगे आ शोटा बहुत ही ज्यादा शोटा है इसको भी फूढ एक इसको लें बाहर है यहाँ पैंब को दिखाता हूं यह वह दिखाया आपको दोस्तों प्रेंगने गवर्च्चा जिसको वह लें फढमेक करा थी और इसके पहले CTesehen pigment चोटा बच्च्छा है यह आपको बहुत कि लमेट का एक बच्चा मैं आपको फिर से बाहर निकाल करकर दिखा रहा हूं यहां पर देखिए से मने निकाला था कि यह बच्चा देखिए काफी ज्यादा मस्त है और बड़ा है कि इस बच्चे को साइड का लेते हैं तो आप इसको ट्रेनिंग भी दे सकते हैं सिखा सकते हैं अच्छे से और टॉकिंग तोぎ यह 100% करेगा बहुत से लोग बोलतें कि तॉकिंग नहीं करेंग रिइंग नेक यह प्लम हेड तैश दॉग्द पाउगिंग striking बहुत बबदसकता आएगा और अच्छा टॉकिंग आएगा यह देखिए यह दो बच्चे हैं और अक्सर लोग बोलते हैं कि एक रखें कि दो रखें कि कौन से टॉकिंग करेगा आप एक रखेंगे तो भी उतना ही टॉकिंग करेगा दो रखेंगे तो भी उतना ही टॉकिंग करेगा लेकिन दो लोगो देख रहे होंगे आप कितने अच्छे से खेल रहा है कि प्लम हेट का क्या पहचान है तो मैंने आपको पहले भी बता है सिर्फ यह की चीछ से पकड़ पाएंगे आप प्लम हेट को इसका चोंच जो है वह यलो गलर का होगा यानिक पीला गलर का यह देखिए चीछ लोगो चीछ भी बता है